हम लोग गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम का एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो अगर हम प्रीवियस लेक्चर हमारा गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम करें तो जिसमें गॉस डाइवर्जेंस हम लोग प्रूफ किए हैं और कुछ न्यूमेरिकल सॉल्व कराए हैं, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो उसको देखना जरूरी है। तो उसका लिंक आपको आई कार्ड में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप जरूर देखिएगा। चलिए इस लेक्चर को शुरू करते हैं।
हम लोग का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, find the divergence theorem, sorry verify the divergence theorem for the function आपको दे रखा है vector function over the cylindrical region. अब देखो इस बार हम लोग प्रीवियस लेक्चर में क्यूब के ऊपर बात किए थे, पैरेललोपाइड के ऊपर बात किए थे, आज हम लोग बात कर रहे हैं सिलेंड्रिकल रीजन के ऊपर बात कर रहे हैं। ओके, बाउंडेड बाय, देखो बाउंडेड बाय जो रीजन बाउंड बना रहा है उसका रीजन क्या है, यहाँ पे x square plus y square is equal to a square दे रखा है, और दूसरा जो कंडीशन है जेड इक्वल टू जीरो और जेड इक्वल टू एच दे रखा है, राइट। तो इस प्रकार से दे रखा है कंडीशंस, यानी मीन्स that कि एक तो हमारा जो लिमिट है वो क्लियरली दे रखा है, दूसरा जो लिमिट है हमें क्लियरली नहीं दे रखा है। तो उस केस में क्या करना है मुझे, तो देखिए सबसे पहले एक हम फिगर बनाने बनाते हैं, उसके बाद आपसे बात करेंगे, राइट। चलिए देखिए अब एक हम फिगर यहाँ पे मान लीजिए कि हमारा एक सिलेंडर है, इस प्रकार से सिलेंडर होगा हमारा, राइट, इस प्रकार से हमारा सिलेंडर होगा, इस प्रकार से हमारा सिलेंडर होगा। मान लीजिए हमारा इस प्रकार से सिलेंडर होगा, इस प्रकार से सिलेंडर होगा, और ये हमारा इसमें जो एक्सिस जो हमारा बन रहा है, मान लीजिए हमारा इसमें जो एक्सिस बन रहा है ये मान लीजिए जेड एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ये हमारा मान लीजिए यहाँ पे वाई एक्सिस है। इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे तो इसको आप वाई मान सकते हैं, इसको जेड मान सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड कर जाता है सारी। <coughs> इसमें सबसे बड़ी कंसिडर करने वाली क्या बात है, हम क्यूब में देख रहे थे कि सिक्स सरफेस एरिया हो रहा था, और पैरेललोपाइड में देख रहे थे कि हम लोग का सिक्स सरफेस एरिया हो रहा था। अभी सिलेंड्रिकल में क्या होगा, हमारे जैसे सिलेंड्रिकल कहें तो ये हमारा मार्कर है जो गोल सरफेस पे है, गोल सरफेस है, तो इसका कितने कितना रीजन हो सकता है, एक रीजन आपका इस साइड का सरफेस एरिया हो सकता है, दूसरा इस साइड का सरफेस एरिया हो सकता है, तीसरा ये राउंड वाला का सरफेस एरिया हो सकता है, तीन ही तो है। तो यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं, यहाँ पे हम मान के चल रहे हैं कि ये वाली जो सरफेस एरिया है हमारा एस वन है, और ए वाली जो हमारा सरफेस एरिया है या एस टू है, और ए वाली जो सरफेस एरिया हमारा एस थ्री है, राइट, इतना है, राइट। चलिए अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने से पहले फिर से वो अगेन हम लोग देख लेंगे कि हमें क्या दे रखा है, क्या हमें निकालना है। तो हमको एक वेक्टर फंक्शन दे रखा है, Y I cap plus I X K J cap plus Z K cap, right, इतना ही दे रखा है। अब हमको क्या बोला है, डाइवर्जेंस थ्योरम के थ्रू इसको हमको वेरीफाई करने के लिए बोल रहा है। तो डाइवर्जेंस थ्योरम क्या बोलता है, यहाँ पे लिखेंगे we know that, uh, divergence theorem, divergence theorem क्या बोलता है, integration vector F dot N cap और D S is equal to integration V और यहाँ पे डेल डॉट एफ और डी वी, राइट, इतना दे रखा है। अब यहाँ पे हमें अब एक को हम क्या मान लेंगे एल एच एस, एक को आर एच एस मान लेंगे। तो पहले ये वाली इजी है तो ये वाली को हम सबसे पहले सॉल्व करते हैं, आप चाहे तो दूसरा का उस पहले सॉल्व कर सकते हैं, राइट। चलिए अब इसको जब सॉल्व करेंगे पहले तो हम का-, एक काम करते हैं, इसको हम आर एच एस बराबर मान लेते हैं। आर एच एस बराबर integration V del dot F vector D V यहाँ पे हमें दे रखा है। अब चाहे तो आप ये अलग निकाल सकते हैं डेल डॉट एफ, या चाहे तो साथ में निकाल सकते हैं। तो इस बार हम अलग निकालते हैं, पिछले लेक्चर में हम लोग आ, एक साथ निकाले थे, उससे पहले लेक्चर में हम लोग अलग निकाले थे, तो इस बार हम अलग निकालते हैं। देखिए वो आपकी इच्छा है कि आप चाहे तो जैसे बना सकते हैं, एक साथ बना सकते हैं या अलग बना सकते हैं। तो डेल बराबर जो हमारा होता है I cap del Y del X plus J cap del Y del Y plus यहाँ पे क्या है K cap plus K cap del Y del Z, और यहाँ पे डॉट हमारा क्या है वेक्टर फंक्शन, वेक्टर फंक्शन हमारा क्या दे रखा है, ये दे रखा है। तो वेक्टर फंक्शन हम इधर ले देते हैं Y I cap plus X J cap और plus Z square K cap, right, इतना दे रखा है। जब इसको आप डेल डॉट वेक्टर एफ करोगे ना तो यहाँ पे देखो इसके साथ करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा जीरो, इसके साथ करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये भी हमारा हो जाएगा जीरो, इसके साथ करेंगे तो हमारा हो जाएगा क्या टू जेड। अब सोचोगे कि सर ऐसे कैसे हो गया, आप डायरेक्ट सबको जीरो ही कर दिए लेके, यही सोचोगे ना आप। तो देखो हम, हम आपको क्या बात बोलने चाह रहे हैं, हम ये बोलना चाह रहे हैं कि ये एक ये आई वाले हमारा एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफ्रेंशिएट होगा तो वाई हमारा कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा। यहाँ वाई एक्स हमारा वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफ्रेंशिएट होगा तो एक्स कांस्टेंट है तो हमारा जीरो होगा। अब जेड है, जेड के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट है, इसलिए हमारा ये टू जेड स्क्वायर का टू जेड हमारा इंटीग्रेट हो गया।
ओके, तो ये डेल डॉट एफ। अब हमें क्या करना होगा, हमें अब लिमिट भी निकालना होगा। क्या लिमिट भी हमें निकालना पड़ेगा। तो लिमिट अगर निकालना है तो ये वाली जो आपका इक्वेशन दे रखा है x square plus y square is equal to a square, right. यहाँ लिख दीजिए ब्रैकेट में गिवन हमें दे रखा है। ओके, अब इसमें अगर आपको y का लिमिट चाहिए या x का लिमिट चाहिए तो हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पे y बराबर हमें जीरो पुट करना होगा। तो y बराबर अगर जीरो पुट करेंगे तो x square plus zero और is equal to a square, right. जब यहाँ पे x की वैल्यू निकालेंगे तो plus minus under root a square means that कि ये आपका x equal to plus minus आपका a आ जाएगा, राइट। उसी प्रकार से हम लिमिट और इधर निकाल देते हैं। इस बार हम x equal to x को उधर लेके चले जाते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा y square a square minus x square. Okay, अब ऐसा क्यों कर रहे हैं, आप बोलेंगे कि सर यहाँ तो आप एक जीरो पुट कर दिए, जीरो पुट कर दिए y equal to, ऐसा क्यों? क्योंकि आप x यानी पहला इंटीग्रेशन की बात कर रहे हैं, यानी वन वेरिएबल की बात हो रहा है ना, इसीलिए y तो जीरो करना ही पड़ेगा। अब यह y का लिमिट निकाल रहे हैं, टू वेरिएबल की बात कर रहे हैं, इसका मतलब किसी को दो को जीरो नहीं करना पड़ेगा, तीसरा अगर z रहेगा तो उसको जीरो करना पड़ेगा, राइट। चलिए, तो यहां से आ जाएगा y is equal to plus minus under root a square minus x square, right, a square minus x square आ जाएगा। अब फाइनली हम पुट करेंगे, हमारा आंसर आएगा। स्क्रोल डाउन सॉल्व करते हैं तो फिर से हम आर एच एस लिखते हैं। इंटीग्रेशन एक क्या हमारा माइनस ए से ए तक है, दूसरा प्लस माइनस यानी एक हमें यहाँ माइनस में लेना होगा a square minus x square, और यहाँ पे एक प्लस में लेना होगा a square minus x square, और लिमिट इसका जीरो से हमारा एच होगा। और हम क्या लाए हैं डॉट प्रोडक्ट करके यहाँ पे हमें टू जेड लाए हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा टू जेड और डी वाई डी एक्स और डी जेड, राइट। यहाँ इसको वाई कर दीजिए, इसको एक्स कर दीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। चलिए अब यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या कीजिए, इंटीग्रेशन माइनस ए से ए और integration minus a square minus x square, यहाँ पे प्लस में आ जाएगा under root a square minus x square, right, इतना आ जाएगा। और इसका जो इंटीग्रेशन होगा ये टू को हम लोग इधर लिख देते हैं, टू को हम लोग इधर लिख देते हैं और इसका जेड का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, हमारा जेड स्क्वायर हो जाएगा बाई टू, यहाँ आ जाएगा जीरो से हमारा एच था और डी एक्स और डी वाई था, राइट। जब इसको आप डालोगे इसमें तो हमारा क्या आ जाएगा, एच स्क्वायर आएगा, तो इसको हम डायरेक्ट इधर ले लेते हैं, तो h square by two integration minus a और हमारा यहाँ पे आ जाएगा ए और minus under root a square minus x square under root x square minus x a square minus x square और हमारा यहाँ पे डी एक्स और डी वाई आएगा। अब कुछ भी नहीं है, अब यहाँ पे दो का इंटीग्रेशन है, इसका मतलब सरफेस एरिया की बात कर रहा है, किसका बात कर रहा है, सरफेस एरिया की बात कर रहा है। तो यहाँ पे लिखेंगे सिलेंडर का surface area, surface area of cylinder लिखना है तो सिलेंडर लिख दीजिए, okay, surface area of cylinder. तो surface area of cylinder, cylinder का सरफेस एरिया क्या होता है, टू पाई, यहाँ पे सरफेस एरिया ऑफ सर्कल होगा, सिलेंडर नहीं होगा, क्योंकि हमें हम फिलहाल ए कंसिडर करके चल रहे हैं, कंसिडर करके चल रहे हैं। तो ये ये एच जब मिलाएंगे, देखिए यहाँ पे हम ये वाली सर्कल, इस बेस में एक सर्कल है, एक इधर सर्कल है, एच से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऑटोमेटिक हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे ऑटोमेटिक हमारा यहाँ पे हो जाएगा क्या, सिलेंडर हो जाएगा। एच से मल्टीप्लाई करेंगे मतलब सर्कल में अगर हाइट जोड़ दिया जाए तो क्या हो जाएगा, वो सिलेंडर बन जाएगा, राइट। चलिए, तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे surface area of circle, area of circle बात करेंगे तो यहाँ पे आपका हो जाएगा पाई, और रेडियस हमारा क्या होगा, एक ही फॉर्म में हमारा लिमिट है। ये ये यहाँ पे क्या था, x square plus y square is equal to a square था, यानी ये मीन्स सर्कल का इक्वेशन है, तो ये हमारा क्या बताएगा, रेडियस बताएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा ए स्क्वायर, राइट। तो अब यहाँ पे आ जाएगा पाई ए स्क्वायर और एच स्क्वायर, ये अब क्या हो जाएगा, सिलेंडर में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सिलेंडर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ तक आप नोट डाउन कीजिए, I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब हमारा ये क्या है, एल एच एस हमारा, sorry R R H S हमारा यहाँ पे आर एच आर एच एस यहाँ पे हमारा कंप्लीट हुआ। अब हम बात करेंगे एल एच एस का, तो इसको नोट डाउन कीजिए, फिर आगे देखिए। चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग आगे सॉल्व करते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे एल एच एस मान लेते हैं एक पार्ट को, कि इसको integration S F dot S N cap और डी एस को, राइट। अब यहाँ पे देख रहे हैं कि सिलेंडर को हम लोग कितने पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं, थ्री पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे the cylinder surface area area divided divide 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 three parts. कौन कौन से में? S one, S two and S three, क्योंकि हम फिगर बनाए थे, माने नहीं थे, यहाँ पे हम मान लिए, राइट। इतना हो गया। बात करते हैं ऑन एस वन की बात करते हैं, एस वन सरफेस एरिया की बात करते हैं तो हमारा आ जाएगा इंटीग्रेशन एस वन, यहाँ पे एफ डॉट एन कैप और डी एस की बात करते हैं। तो इसके इज इक्वल टू ये सरफेस एरिया, इसको रीजन में हम कन्वर्ट कर देते हैं आर रीजन में, तो आ जाएगा ये सरफेस एरिया एन डॉट और यहाँ पे हमारा डी एक्स और डी जेड, डी एक्स और डी जेड की फॉर्म में लेके आ जाते हैं। तो इसको हम यूनिट वेक्टर निकालना पड़ेगा, तो एन कैप डॉट जे। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ध्यान क्या देना है, यहाँ पे जे लिखे हैं इसीलिए वहाँ पे डी वाई रिमूव कर दिया, यानी जे, जे वाला टर्म को यहाँ से हम डॉट प्रोडक्ट कर रहे हैं। अगर यही चीज के वाले के साथ करेंगे तो वहां पे जेड रिमूव रहेगा, डी वाई रहेगा, राइट। चलिए अब यहाँ पे हमको दो चीज निकालना है, एक तो हमको एफ डॉट ए निकालना है, उसके बाद ए निकालना है, राइट। ये दो चीज हमें निकालना है। तो दो चीज निकालने के लिए ना जो आपका इक्वेशन दे रखा था वो नॉर्मल सरफेस एरिया का, ये नॉर्मल सरफेस, नॉर्मल सरफेस आपका जो दे रखा था x square y square is equal to A square. अब इसको हम वेक्टर की फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे ना तो ये डेल के साथ सिंपल में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मीन्स that ये ग्रेडियंट हमें निकालना पड़ेगा। इधर ले लेंगे तो ये माइनस ए स्क्वायर आ जाएगा, राइट। तो ये हमें यहाँ पे क्या ग्रेडियंट निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं, अगर इसके साथ देखिए इसका जो वैल्यू होता है जैसा आपको मालूम है I del by del x plus J vector del y D y del y plus K vector del y del Z होता है। तो सिंपल से मल्टीप्लाई करेंगे तो अगर एक्स वाले में मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बार ये आ जाएगा, ये दोनों जीरो हो जाएगा। मीन्स that कि हमारा अगर लिखें तो यहाँ पे two A square I vector I cap plus यहाँ पे टू बाई जे कैप और बाकी हो जाएगा लड्डू, बाकी हमारा लड्डू हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो हमारा यहाँ पे अगर हम बात करें ना तो इसको फिगर को हम मिटा देते हैं और इधर हम बनाते हैं, राइट। तो इधर बनाएंगे ना तो इधर बनाएंगे तो हमें क्या मिल रहा है यहाँ पे, a del sorry del x square plus y square plus j plus minus a square minus a square, और यहाँ पे आपका मिलेगा two i vector i cap और two y j cap, right, इतना मिल रहा है। अब ना, अब फाइनली जब ये मिल गया ना, अब इसके साथ हम डॉट प्रोडक्ट कर सकते हैं। तो इसको नोट डाउन कीजिए, फिर आगे तो हम लोग आगे सॉल्व करते हैं। देखिए अब इसको सॉल्व करने के बाद ना, अब मुझे इसको इक्वेशन है, इसको इक्वेशन आप क्या मान लीजिए, फर्स्ट मान लीजिए। तो हमें एक तो सबसे पहले हम जब तक ये यूनिट वेक्टर नहीं निकालेंगे जब तक हमें कुछ काम होने वाला नहीं है। तो हमारा तो सिंपल से ये आ गया। अब इसको हम यूनिट वेक्टर का निकालना चाहें, हम इधर लिखते हैं, इधर से बनाते हैं। अगर यूनिट वेक्टर हम निकालना चाहें, n cap is equal to unit vector, unit vector to S one is equal to, अब ये जो आपका आया है यूनिट वेक्टर निकालने का जो तरीका है, two x i cap plus two y j cap, आगे तो जीरो है। अब इसी को, इसका कोफिशिएंट को क्या कीजिए आप, इसका कोफिशिएंट को आप एक काम कीजिए, यहाँ पे सभी पे स्क्वायर कर दीजिए, x square plus two y square, right, इतना आ गया। यहाँ पे आ जाएगा टू कॉमन ले लीजिए, चलिए टू कॉमन लेते हैं, तो x i cap plus y j cap plus y j cap, आप देखिए ये आ जाएगा फोर आ जाएगा तो टू कॉमन आ जाएगा, यहाँ पे बचेगा x square plus y square, right. ये टू से टू कैंसिल आउट होगा, इतना बराबर हमारा क्या था, ए था, ए स्क्वायर था। तो यहाँ पे जब ए स्क्वायर पुट करेंगे तो x i cap plus y j cap और by under root a square, तो क्या मिला आपको, x i cap plus y j cap by आपका ए मिलेगा। मीन्स that कि आपका एन यूनिट वेक्टर हमारा यहाँ पे मिल चुका है। तो अब हम ये वाली निकाल सकते हैं और ये वाली निकाल सकते हैं इजीली। तो हमको डायरेक्ट पहले हम ओसी को निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे एन डॉट जे निकालते हैं पहले मॉड में, राइट। तो हमें ये मिला है, तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम एक काम करते हैं, x i cap plus y j cap by a और डॉट यहाँ पे जे है तो जे ही रखेंगे, जे कैप, राइट, इतना आ जाएगा जे कैप।
अब देखिए यहाँ से ना डायरेक्ट आप इसके साथ होगा मल्टीप्लाई ये वाले तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से मिलेगा y बाई ए, यानी <coughs> n cap j is equal to हमारा इतना मिला। अब, अब हम वेक्टर इतना बराबर हम निकालेंगे, vector F dot N cap निकालेंगे तो मुझे क्या मिलने वाला है। तो देखिए काम करते हैं, काम क्या कर, करते हैं तो हम अब हम निकालते हैं एफ डॉट, अब हम निकालते हैं एफ डॉट एन कैप निकालते हैं, right, F dot N cap निकालते हैं।
अब एक
तो एफ बराबर जो हमें दे रखा है, एफ बराबर हमें जो दे रखा है यहाँ पे y I cap plus x j cap plus z square k cap और डॉट एन है, तो हमारे क्या दे रखा है, वाई बाई ए दे रखा है। क्या दे रखा है, वाई बाई हमें A, A sorry N cap, N बराबर हमारा ये है, एन बराबर जो हमारा है यहाँ पे वो है x I cap plus y j cap by a दे रखा है, राइट, इतना दे रखा है। अब देखिए अब इसके साथ ये करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पे एक्स वाई मिलेगा और इसके साथ इसको करेंगे बाई ए मिलेगा, प्लस इसके साथ इसको करेंगे तो यहाँ पे फिर से अगेन हमें यही मिलने वाला है और ये तो जीरो हो जाएगा, तो आ जाएगा two x y by a आ जाएगा। अब फाइनली हमें आ चुका है जो इसमें हम पुट कर सकते हैं, राइट। तो इसमें जब पुट करेंगे ना तो डायरेक्ट यहाँ पे हम लिखते हैं वेक्टर एस वन रीजन में, तो इतना बराबर हमें क्या मिला है यहाँ पे two x y a into, अब हमें ये तो इतना बराबर हमें ये मिला है, देखिए इतना बराबर हमें ये मिला है तो ये ऊपर जाएगा, ये ऊपर जाएगा और ये नीचे आएगा, राइट, और यहाँ पे डी एक्स और डी जेड रहेगा, राइट। देखिए ए से ए कैंसिल आउट हो जाएगा, वाई से वाई कैंसिल आउट हो जाएगा, राइट। अब इसको हम नीचे मिटा देते हैं, इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो अब इसको हम मिटा के हम आगे सॉल्व करते हैं। चलिए अब देखिए, अब यहाँ पे ना, अब हम लोग यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे बचने वाला है इंटीग्रेशन एस वन, क्या बचेगा, टू एक्स और डी एक्स और डी जेड बचने वाला है, राइट, इतना बचने वाला है।
को जब
सॉल्व करेंगे ना तो इसका जो लिमिट आपका दे रखा था माइनस ए से ए दे रखा था और यहाँ पे जीरो से एच दे रखा था, यहाँ पे टू एक्स और डी एक्स और डी जेड दे रखा था। तो पहले जेड की फॉर्म में हम इंटीग्रेट करेंगे, इंटीग्रेशन जीरो से ए, तो टू ले लेते हैं हम इधर और एक्स रहने देते हैं, यहाँ पे आ जाएगा क्या जेड की फॉर्म में, तो जेड आ जाएगा, तो ये आ जाएगा जेड और जीरो से एच और डी एक्स, राइट, इतना आ जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा एच, यहाँ पे आ जाएगा एच, तो यहाँ पे आ जाएगा टू एच इंटीग्रेशन जीरो से ए और एक्स और डी एक्स, राइट, इतना आ जाएगा। जब इतना आ जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे इतना आ जाएगा, तो यहाँ पे देखिए पुट करते हैं हम लोग, सॉरी यहाँ पे क्या है माइनस ए से ए है, माइनस ए से ए है। चलिए अब इधर हम सॉल्व करते हैं, आई थिंक आपको नहीं दिख रहा होगा। देखिए जब इसको पुट, जब इसको आप इंटीग्रेट करेंगे ना तो आएगा टू एच, यहाँ पे आएगा एक्स स्क्वायर बाई टू और माइनस ए से ए आ जाएगा। जब लिमिट पुट करेंगे आप तो टू एच, इसका लिमिट पुट करेंगे तो पहले अपर पुट करेंगे तो A by two, A square by two minus square है तो ये प्लस हो जाएगा टू, इतना आ जाएगा, यानी means that two H into zero is equal to zero. मतलब एस वन का जो सरफेस एरिया हमें यहाँ पे प्राप्त हो रहा है वह क्या प्राप्त हो रहा है, यहाँ पे हमें प्राप्त हो रहा है जीरो। अब ऑन हम बात करते हैं S two is S two N cap, यहाँ पे जे की फॉर्म का हो गया, माइनस के की फॉर्म करते हैं, and Z is equal to आप हम किसका जीरो की बात करते हैं। एक साथ हम लोग काम किस पे कर लिए हैं, आई और जे दोनों पे काम कर लिए हैं, इसलिए यहाँ पे हम एक्स के बात कर रहे हैं। देखिए अब, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा इंटीग्रेशन किसका एस टू की बात करेंगे, वेक्टर डॉट एन कैप और यहाँ पे डी एस, राइट, इसका बात करेंगे। अब यहाँ पे ना आप वैल्यू पुट कर दीजिए, वैल्यू आपको क्या पुट करना है, एस टू, एफ बराबर जो आपका था वो एफ बराबर था Y I cap plus X J cap plus Z square K cap था, डॉट अब एन, एन किसका माइनस के, के कैप की हम बात कर रहे हैं, तो डॉट हमारा माइनस के कैप और डी एस, राइट, इतना हो जाएगा। जब इसके साथ ये डॉट प्रोडक्ट हो जाएगा यहाँ पे तो आ जाएगा इंटीग्रेशन एस टू, ये सब जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे केवल हमको जेड स्क्वायर और यहाँ पे क्या बचेगा जेड, हम यहाँ पे ये लेते हैं डी एस, राइट। अब यहाँ पे जेड बराबर हमें क्या जीरो पुट करना है, इसको रन कीजिए फिर आगे सॉल्व करते हैं। चलिए हम इसको आगे सॉल्व करते हैं। तो जेड बराबर हमें क्या जीरो पुट करना है, इंटीग्रेशन एस टू, यहाँ पे जेड की जगह पे जीरो पुट करना है और यहाँ पे डी एस, यानी फाइनली सभी हमारा क्या जीरो। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ऑन एस टू भी हमारा क्या मिल रहा है, जीरो मिल रहा है। अब हम ऑन बात करते हैं ऑन किसका बात करेंगे हम लोग, हम लोग ऑन बात करते हैं यहाँ पे एस थ्री की बात करेंगे dot n cap is equal to k, और यहाँ पे इस बार हम किसका बात करेंगे, and z is equal to h की बात करेंगे।
अगेन
हमारा एस थ्री की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे डायरेक्ट लिखते हैं वाई, एफ की जगह पे y i cap plus x j cap plus z square k cap, और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसका, के की बात कर रहे हैं तो के कैप और डी एस, राइट। अब देखिए के कैप और डी एस की बात हो रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे हम इंटीग्रेशन एस थ्री, एस थ्री और यहाँ पे के मल्टीप्लाई होगा तो केवल यहाँ पे के स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ पे डी एस आएगा। इस बार हमें एच रखना है तो इस बार हमें क्या मिलेगा, इंटीग्रेशन इसका एच स्क्वायर हो जाएगा और डी एस हो जाएगा, एच स्क्वायर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, डी एस हो जाएगा। ओके, अब एच स्क्वायर का आप इस साइड लेके आ जाइए, यहाँ पे क्या एस थ्री की बात हो रहा है, सरफेस एरिया एस थ्री की। जब एच स्क्वायर इधर आएगा और इंटीग्रेशन यहाँ पे एस थ्री होगा और यहाँ पे डी एस होगा। अब कुछ बचा नहीं, यानी सिंपल से इसको सरफेस एरिया वाले फॉर्मूला पे हम सिलेंडर का इसका काम तमाम कर सकते हैं। ओके, तो एक काम करते हैं, सरफेस एरिया यहाँ पे एच स्क्वायर है तो केवल यहाँ पे सरफेस एरिया ऑफ सर्कल हम कंसिडर करके चलते हैं। तो एच यहाँ पे एच स्क्वायर इंटू इतना बराबर हम लिख सकते हैं surface area of circle. Surface area of circle क्या होता है, एच स्क्वायर गुना आपका क्या हो जाएगा पाई, और ए रेडियस की जगह पे हमारा है ये, तो ए स्क्वायर आ जाएगा, राइट। तो हमारा फाइनली जो हमारा मिला है यहाँ पे एच ए स्क्वायर और एच स्क्वायर, राइट, इतना आया। और जो सभी था सभी को ऐड करना पड़ेगा, तो adding S one plus S two plus S three, right. तो हमें जीरो मिला है, इसका भी जीरो मिला है, और एक हमें pi a square h square मिला है, मीन्स that कि ए पाई स्क्वायर और एच स्क्वायर मिला है। अब यहाँ पे देख रहे हैं यही हमारा क्या हो जाएगा, L H S is equal to हो जाएगा। सभी को ऐड करेंगे तो हमें ये क्या मिल जाएगा, फाइनली हमारा ये मिल जाएगा एस और एफ वेक्टर एन कैप और डी एस, ये मिलेगा। तो ये मिल गया तो इसका मतलब एल एच एस मिल गया, तो इसको आप यहाँ इधर लिख दीजिएगा, आप नहीं लिखेगा तो भी चलेगा, राइट। इतना हो गया तो यहाँ पे लिखिए, यहाँ पे लिख सकते हैं L H S is equal to R H S, right. तो यहाँ पे लिखिए hence divergence theorem is verified. Okay, तो आई होप ये सिलेंडर वाला भी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब फाइनली यहाँ पे Gauss divergence means Gauss theorem आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है। जितने भी टाइप का आपका जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछा जाता है सभी टाइप करा दिए हैं। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे स्टोक थ्योरम का, जो लास्ट बच जाएगा उसको बात करेंगे, उसके बाद बीटा गामा की तरफ चलेंगे जो हमारा लास्ट टॉपिक होगा। तो चलिए हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक अपना ख्याल रखिए। Thanks, love you all.